नमस्कार, मैं हूं anupam anoop, आप देख रहे हैं the Khabardar news. देश के जाने माने न्यूज़ चैनल इंडिया tv के मशहूर शो, जिसमें RAJAT SHARMA स्वयं एंकरिंग करते हैं, आपकी अदालत के प्रमोशनल एक्टिविटीज के तहत rewa जिले के tyonthar के विश्राम गृह में एक प्रमोशनल प्रोग्राम का आयोजन किया गया। आपको बता दें कि tyonthar के विश्राम गृह में आयोजित आपकी अदालत में वरिष्ठ किसान ललित मिश्रा ने इंडिया न्यूज के सवालों का जवाब देते हुए सारी के सारी दलों और सारे के सारे नेताओं को किसानों के मुद्दों पर राजनीति करने को लेकर के कटघरे में खड़ा कर दिया। इसके साथ ही साथ ललित मिश्रा के द्वारा कहा गया कि सारी की सारी पार्टियां किसानों के मुद्दों को लेकर सिर्फ और सिर्फ राजनीति करती हैं, सिर्फ राजनैतिक रोटियां सेकती हैं। किसानों के मुद्दों को लेकर के वास्तव में किसी भी राजनैतिक दल के द्वारा कठोर प्रबंध नहीं किए जा सके हैं और ना ही किसानों को उचित मूल्य पर उनके अनाजों को बेचने की कोई सुविधा कोई भी सरकार उपलब्ध करा पाती है, ना ही किसानों की मूलभूत समस्याओं का समाधान किसी सरकार के द्वारा अभी तक किया जा सका है। और ऐसे ही कई गहन प्रश्नों को छेड़ते हुए, ऐसे ही कई गहन प्रश्नों के जवाब देते हुए ललित मिश्रा ने सरकार को आड़े हाथों लिया। आपको बता दें कि कार्यक्रम में ललित मिश्रा के साथ ही अखिलेश द्विवेदी और प्रवीण शर्मा ने भी किसानों के मुद्दों को जमकर उठाया। इस कार्यक्रम के अवसर पर क्षेत्र के किसानों के साथ साथ जनसमूह उपस्थित रहा। आपको बता दें कि लोगों के द्वारा tyonthar को जिला के रूप में परिवर्तित करने की मांग भी इस शो के माध्यम से उठाई गई। इसके साथ ही साथ tyonthar की मूलभूत समस्याओं और प्रमुख मुद्दों को लेकर भी किसानों और उपस्थित जनसमुदाय ने इंडिया tv के माध्यम से देश भर के सामने अपनी समस्याएं प्रस्तुत की। अधिक जानकारी के लिए देखते रहिए the Khabardar news. नमस्कार, धन्यवाद।
किसानों की हर समय आवाज़ उठाने का काम किया करता है।
जी सर, जैसे आपने बताया कि आप एक किसान उससे हैं, तो किसानों को लेकर यहाँ पे क्या ऐसी वो अव्यवस्थाएं हैं जो आपको ऐसा लगता है?
मैं सर्वप्रथम तो आपके इस चैनल के माध्यम से समस्त वरिष्ठ नेताओं से ये निवेदन करना चाहूँगा कि जिनकी एक कर्मचारी की आज जो पेमेंट मिलती थी 500 और वो आज मिल रही है 50,000, लेकिन किसान की 500 से सिर्फ 1500 बढ़ाई गई है। तो किसान के बारे में ये कब सोचेंगे? जब सारे किसान अपनी किसानी छोड़ देंगे तब सोचेंगे उनके बारे में, उनके आय बढ़ाने के बारे में, या कि जब सारे किसान एक एक करके आत्महत्या कर लेंगे तब ये केंद्र गवर्नमेंट और राज्य गवर्नमेंट सोचेंगी, या किसानों के बारे में सोचने के लिए किसी के पास समय नहीं है। मैं आपके इस शो के माध्यम से सिर्फ इतना कहना चाहूँगा, जिस तरह से अभी हमारे भाई साहब लोग बताए गौ किसानों का दोष दे रहे थे, मानते हैं किसानों का दोष है, लेकिन जिस गौ के नाम पर आप वोट लेते हो उस समय आप क्यों अपनी नेतागिरी नहीं भूल जाते हो कि गौ का नाम नहीं लेना चाहिए?
जी।
उस समय आप किसानों के कर्ज माफी के नाम पर वोट लेते हो, आपकी सरकार बनती है, कर्ज माफी आप भूल जाते हो।
जी।
आप उनका आय दोगुनी करने का आप प्रयास घोषणा करते हो, लेकिन जब आप सत्ता में आ जाते हो तो आप भूल जाते हो। ऐसा क्यों होता है? सिर्फ किसान को ही क्यों बलि का बकरा बनाया जाता है? सारे कर्मचारी एक साथ कलम बंद हड़ताल कर देते हैं तो उनकी जो तनख्वाह है वो दोगुनी से चार गुनी हो जाती है, और किसान जब अपनी मजदूरी मांगता है तो उसको सिर्फ लाठियां मिलती हैं। ऐसा क्यों? ये किस संविधान में लिखा है कि किसान को सिर्फ लाठी और गोली खाने का अधिकार है, न कि अपना हक मांगने का?
जी सर। सर और अगर कुछ आप कहना चाहें, अपने लोगों को कुछ संदेश देना चाहें इस मंच के माध्यम से तो।
मैं किसानों की बहुत सारी समस्याएं हैं, आप भी जानते हो।
जी सर, जी सर, वो तो सब।
किसान आज बेहद वास्तविकता में, लोग कहते हैं, पेपर में देखता हूं कि आत्महत्या होती है। आज किसानों के ऊपर इतना कर्ज बढ़ गया है, बड़े बड़े उद्योगपति कर्ज लेके भाग जाते हैं, उनको जेल नहीं जाना पड़ता है, और यहाँ 2500, 1500, 15,000 रुपए लेने वाले किसान को जेल भेज दिया जाता है। मैं इस शो के माध्यम से समस्त किसानों से अपील करता हूं कि जिस तरह से एक अधिकारी कर्मचारी कलमबंद हड़ताल करते हैं तो सिर्फ 2 महीने के लिए आप अपने अनाज को स्टॉक कर दीजिए। अगर 2 महीने में पूरी हिंदुस्तान की राजनीति नहीं चरमरा गई और ये किसानों के जो है शरण में नहीं।
The Khabardar Hindi news channel के साथ जुड़े रहने के लिए the Khabardar Hindi news channel को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और अगर आप ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो फेसबुक पेज को लाइक करें। धन्यवाद।